ये आतंकी हमला हुआ है जिसमें लगभग 40 से ज़्यादा जवान शईद हुए हैं और जिसकी खबर मिलते ही फिर कल से पूरा देश बहुत ज़्यादा गम्मे हैं वे काफी ज़्यादा अक्रोसित भी हैं इस हुई अति दर्दनाक वे अति चिंता जनक आतंकी घटना की हमारी पार्टी कड़े सब्दों में निंदा करती हैं और साथी इस दुख वे गम की घड़ी में शईद वे परिवार के साथ भी खड़ी हैं इसके साथी इस घटना को अति गम्मीरता से लेते हुए हमारी पार्टी केंदर की सरकार से वे खासकर परधान मंत्री स्री नरिंद्र मोदी से भी ये विनर्म अनुरोद करती हैं कि वे ऐसे विकट के समय में अपनी केवल आज के ही नहीं बलकि इस घटना से जुड़े इसके वास्त्विक तारों तक पहुँशने तक अपने सभी राजनितिक कारे कर्मों को स्तगित करके और साथ यब अपने चुनावी स्वार्थ वे दुवे स्पून राजनिति को भी बंद करके तथा दुनिया के खास कर सभी शांती वे अमन परसंद देशों को भी साथ में लेकर अब इनको इस समस्या से निवटने के लिए इसका कोई ना कोई इस्ताई हल जरूर निकालना चाहिए जबकि इस मामले में सरकार के हर कदम के साथ पूरा देश वे यहां की इनकी सभी विरोधी पाटियां भी अपने सभी राजनितिक गिल्ले सिक्वे बुलाकर इस समय इनके साथ एक जुट होकर खड़ी हैं अर्था अता बिन से निवटने के लिए केवल यहां मात्र कुछ मिंटों का मोन रखने से वे शोग परगट करने से एवम केंडिल मार्च आदी निकालने से तथा इस घटना के विरोध में मात्र खोकली वे हवा हवाई ब्यान बाजी करने से और हमेशा की तरह इसकी भी कड सब्दों में निंदा आधी करने से भी कोरा काम चलने वाला नहीं है बलकि इसके स्ताई हल के लिए अब यहां केंडर की सरकार को व्यखास कर अपने देश के परधान मंत्री सिरी नरेंद्र मोधी को भी खुल कर सामने आना होगा इसके साथ-साथ अपनी सरकार की सबी कम्यों को भी जरूर दूर करना होगा यह जो घटना आए दिन हो रही है तो यह घटनाओं को रोटने के लिए हमें काफी कदम उठाने होंगे सरकार को लेकिन इसके साथ-साथ इनको अपनी जो सरकार की जो सबी कम्या है चाह वो इंट ज़दा देरी होने की वज़े से फिर यहाँ अपने देश में कोई और भी ज़दा अनर्थ ना हो जाएं। को ये स्ताई हल जरूर निकालना होगा ऐसी मेरी केंदर के सरकार से पुर्जोर अपील भी है धन्यवाद